गुड मॉर्निंग सो आज हम डिस्कस करेंगे part second chemistry in everyday life का। तो आज देखते हैं पार्ट टू के अंदर कौन से क्वेश्चन रहते हैं और इस वीडियो को लेकर आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपिन गोयल। सो आगे बढ़ते हैं जी अपने सेशन की तरफ। सेशन में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एम कोर्स, ऐसे ही जीएस कोर्स आप परचेज कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी बता सकते हैं। तो देखिए जी, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which one of the following disease cause through the wound और इंजरी और surfaces of the unsterilised surgical instrument. कहने का मतलब है कौन सी बीमारी घाव या चोट या सरदर्द सर्जिकल उपकरणों की सतहों के कारण होती है। कहने का मतलब ये है, जैसे आप कई बार चोट लग जाती है आपको, आपका ब्लड निकल आता है, ठीक है, तो आप कौन सा इंजेक्शन लगवाते हो, टेटनस का। ऐसा ही कोई भी चीज़ अगर आप अगर आप अनस्टरलाइज सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट, जिसमें आपके जो है सर्जरी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पे ब्लड लगा होगा, अनस्टरलाइज होंगे तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे ब्लड का कॉन्टैक्ट होगा, वो आपका बैक्टीरिया वगैरह होगा, ठीक है, तो वो जो है आपकी बॉडी के अंदर जा सकता है, जिसके कारण ये इन्फेक्शन फैलती है। और इस जो बीमारी फैलती है डेट इज़ कॉल्ड आपका डेट इज़ अ टेटनस. और टेटनस जो है आपके बैक्टीरिया के कारण फैलती है, जिसका नाम है क्लोस्ट्रीडियम टेटनाई, क्लोस्ट्रीडियम टेटनी, क्लियर, ये इसके कारण फैलती है। और अगर ये हमारा बॉडी के अंदर बैक्टीरिया चला जाए तो बहुत प्रॉब्लम करती है, तो आपके नर्वस सिस्टम के ऊपर इफेक्ट करती है। और इस बीमारी को हम लॉक लॉक जॉ के नाम से भी जानते हैं। लॉक जॉ यानी कि जो आपका जबड़ा होता है ना, वो लॉक हो जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। काला अज़र की बात करते हैं तो काला अज़र जो है ये आपका एक बीमारी है, सीवियर फॉर्म है लिशमैनियासिस की। लिशमैनियासिस ये हिंदी में भी ऐसे ही है, लिशमैनियासिस की बीमारी है, ठीक है। और इसमें जो है फैटिलिटी मतलब डेथ भी हो सकती है, और ये प्रोटोजोआ के कारण देखने को आपको मिलती है। प्रोटोजोआ अगेन लेशमेनिया के कारण देखने को आपको मिलती है। डायप्थीरिया की बात करता हूँ तो डायप्थीरिया जो होती है ये आपकी बैक्टीरिया के कारण होगी, कॉर्ने बैक्टीरियम, कॉर्ने बैक्टीरियम डायप्थीरी, कॉर्ने बैक्टीरियम डायप्थीरी के कारण देखने को आपको मिलती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और डायप्थीरिया जो होगा आपको एक्चुअली क्या होता है कि थ्रोट के ऊपर, थ्रोट के ऊपर, गले के ऊपर जो है आपको फ़र्क डालता है, आपकी बॉडी में ब्रीदिंग रेट जो होता है वो कम हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है, पैरालिसिस भी हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम देखने को आपको मिलती हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, D option, tetanus is the right one. Next है जी एसिड रेन। एसिड रेन जो है ये किसकी एमिशन के कारण देखने को मिलती है, जो वायुमंडल में बनती है। अम्लीय वर्षा दो चीज़ों के कारण बनती है, वो कौन से, the oxide of the nitrogen and oxide of the sulphur. Answer is A option, sulphur dioxide and nitrogen dioxide. Clear, this is the important. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, आंसर इज ए ऑप्शन. ये दोनों के कारण देखने को आपको मिलती है। कई बार पेपर में एच एन ओ थ्री भी आ जाता है, नाइट्रिक एसिड भी आ सकता है आपको पेपर में, ठीक है, ध्यान रखना। Answer is A option.
तो यहाँ पे देखो, जैसे मैंने आपको बताया था ना एच एन ओ थ्री आ सकता है, वैसे आपका sulphur dioxide, nitrogen dioxide proper देखने को मिलता है। पहली बारिश में नाइट्रिक एसिड देखने को आपको मिल सकता है। H two S O four आपका सल्फ्यूरिक एसिड भी जो है आपका पॉजिटिव एजेंट है, सल्फ्यूरिक एसिड ये भी आ सकता है। पेपर में ये दोनों वर्ड भी आ सकते हैं, पेपर में ये दोनों वर्ड भी आ सकते हैं। मेनली पेपर में ये दोनों वर्ड आते हैं, ये वाले, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ध्यान रखना, वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो यही बनाएंगे नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड। क्लियर। चलिए जी, क्वेश्चन है the increasing abundance of the green house gases in the atmosphere led to the following effect except. मतलब क्या है कि जब आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा, ग्रीन हाउस गैसें निकलेंगे तो ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा, तो इसका मतलब क्या है कि जो वायुमंडल है वो आपका क्या होगा, गर्म हो जाएगा, हॉट हो जाएगा। हॉट होने से क्या होगा, क्या देखने को मिलेगा, ग्लोबल वार्मिंग देखने को मिलेगी, ओजोन लेयर डिप्लीशन होने को मिलेगा, बिल्कुल पता ही होगा। ऑक्सीजन फर्टिलाइजेशन इफेक्ट कोई नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड फर्टिलाइजेशन इफेक्ट बिल्कुल, कार, क्योंकि आपको पता है ग्रीन हाउस गैसेज मैंने आपको बताया था छः हैं, that is carbon dioxide, sulphur hexafluoride, perfluorocarbon, hydrofluorocarbon and nitrous oxide, methane. तो these are the uh, जो आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं। तो ये तीनों चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी, ए बी डी तो देखने को मिलेगा क्योंकि होना है ये। इसने पूछा है एक्सेप्ट कौन सी चीज़ नहीं होगी, तो होगी कौन सी नहीं, तो सी ऑप्शन बनेगा। सी ऑप्शन क्या बनेगा, right answer. Oxygen fertilization effect देखने को नहीं मिलेगा। और इसका जो आ, मतलब आ, होता है ऑक्सीजन फर्टिलाइजेशन का इफेक्ट का मतलब ऑक्सीजन का ज़्यादा होना, कार्बन डाइऑक्साइड फर्टिलाइजेशन का इफेक्ट कार्बन का ज़्यादा होना, तो ऑक्सीजन तो ज़्यादा नहीं होगी, तो इसलिए आंसर आपका सी ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट जी, ग्लाइकोजन, सेलुलोज और स्टार्च जो है वो किसके पॉलीमर हैं? ग्लाइकोजन जो होता है ये एक रिजर्व एनर्जी होती है जो आपके लीवर में स्टोर होती है, ठीक है। सेलुलोज जो होता है ये पॉलीसेक्राइड है और ये बनता है आपका द प्लांट लेयर की आउटर लेयर होती है। स्टार्च जो होता है वो होता है खाना, स्टार्च क्या होता है, खाना। तो ये किसके पॉलीमर हैं, तो ये आपके ग्लूकोज के पॉलीमर हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। ग्लूकोज से ग्लाइकोजन कन्वर्ट होता है आपकी बॉडी के अंदर और answer is B option. Fructose जो है आपकी फ्रूट शुगर है। आपसे पूछा जाए तुरंत एनर्जी का स्रोत, यानी कि इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी पूछा जाए तो वो ग्लूकोज होता है। रिजर्व पूछा जाए तो ग्लाइकोजन होगा और ये लीवर में स्टोर होता है, यकृत में। लैक्टोज की बात करते हैं तो आपका ये मिल्क शुगर होती है, दूध में प्रेजेंट शुगर होती है। माल्टोज जो होती है ये आपकी माल्ट शुगर होती है, माल्ट शुगर। क्लियर। माल्टोज बनती है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज से, लैक्टोज बनती है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। तो यहाँ पे देखिए जी, ये है सारे, वैसे आपको इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए सेलुलोज प्लांट की आउटर लेयर है, स्टार्च खाना है, अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन होता है, ग्लाइकोजन एनिमल्स में होता है स्टोर फॉर्म में, ठीक है। बस ये शेप वगैरह मत याद करना।
तो यहाँ पे देखिए जी, ये स्रोत हैं, एक का लिस्ट ए है, लिस्ट टू है, ये किसमें किसमें निकलता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है। कौन कौन सी सूची के साथ संबंधित है। कार्बन डाइऑक्साइड की अगर हम बात करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड जो होगा वो निकलेगा आपका जब फॉसिल्स गर्म होगा, मतलब आप उसको बर्न करते हो, मतलब दूसरा, ठीक है। मीथेन कब निकलता है? मीथेन कब निकलेगा? मीथेन निकलेगा कैटल फर्मेंटेशन, बिल्कुल जो बायोगैस वगैरह आप बनाते हैं ना, आपको मैंने बताया था बायोगैस काउ डंग वगैरह से आप बनाते हैं मवेशियों से, आणविक किण्वन, बिल्कुल पॉइंट सही है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये हम जो जितने भी हमारे वो यूज़ होते हैं एयर कंडीशनर वगैरह, ये यहाँ पे एक्चुअली ये पांचवा ऑप्शन यहाँ पे आना था, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे आनी थी, कोई बात नहीं, इधर चली गई तो दिक्कत नहीं है। Air conditioner and refrigerant agent में होता है, तो आंसर इसमें ये बनेगा। नाइट्रस ऑक्साइड ये निकलता है जब आप नायलॉन की प्रोडक्शन करते हैं, नायलॉन जो कपड़ों वगैरह में यूज़ होता है ये। सो ये बनेगा जी two one five four, two one five four, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Two one five four is the correct answer, two one five four. और यहाँ पे लिखा हुआ है ना, जैसे देखो ऑप्शन में देखो थर्ड ऑप्शन में मरकरी कंपाउंड जो पानी में चला गया, मरकरी से कौन सी डिजीज होती है? मिनीमाटा डिजीज, मिनीमाटा डिजीज देखने को आपको मिलती है। और कैडमियम से that is itai itai disease, cadmium से इटाई इटाई डिजीज देखने को मिलती है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Which of the following element is used for the vulcanization of rubber? वल्कनीकरण जो रबड़ का यूज होता है उसमें कौन सा कंपाउंड यूज किया जाता है? सल्फर, ताकि जो रबड़ है आपकी स्ट्रांग बन जाए, ताकि रबड़ को स्ट्रांग बनाया जाए, ठीक है। जो कार टायर्स वगैरह के यूज होते हैं उसमें हम यूज़ करते हैं सल्फर, क्लियर। और रबड़ जो निकलती है नेचुरल रबड़, वो लेटेक्स मिल्क फ्लूइड, मिल्क की फ्लूइड होता है प्लांट, दैट इज लेटेक्स, उससे निकलती है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बन जाएगा, सल्फर। क्वेश्चन है जी, ये विटामिन के नाम है, आपको लगाने हैं, टिक करने हैं कौन कौन से। विटामिन ए रेटिनॉल होता है जिसकी कमी से आंखों के ऊपर night blindness and night blindness और जीरोप्थैल्मिया होता है। विटामिन बी वन ये that is called thiamine, A option, that is beri beri का रोग होता है इसकी कमी से। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड जिसकी कमी से क्या होता है, स्कर्वी रोग होता है। विटामिन ई टोकोफिरोल जिसे आप कहते हैं ब्यूटी विटामिन, क्लियर, आंसर इसमें टू वन थ्री फोर बनेगा। देखो कहाँ पे है ये, ये बनेगा two one three four is the right one, two one three four. Next है Bakelite is a polymer of phenol and, phenol का एक बहुलक बेकलाइट है और मतलब क्या है, एक्चुअली बेकलाइट जो बनती है वो किसके बहुलक से बनती है, फिनॉल और किससे। तो यहाँ पे देखो जी ये फिनॉल हो गया और फॉर्मेल्डिहाइड के बहुलक से बनती है, फॉर्मेल्डिहाइड, आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा, formaldehyde, option A is the correct answer, phenol and formaldehyde is the right one, answer is one option. Next देखिए जी, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। Coal based thermal power station contribute the acid rain, ये बिल्कुल पॉइंट सही है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपका, ये क्यों बनेगा, इसका रीज़न क्या बनेगा, क्योंकि जब कोल बेस्ड होता है तो वहाँ पे आपका सल्फर डाइऑक्साइड भी निकलेगा, ठीक है, और सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह आपके निकलेंगे, सल्फर कंपाउंड्स निकलेंगे और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड वगैरह निकलता है, जिसके कारण बाद में जो है वो वाटर के साथ कंबाइन होकर नाइट्रिक एसिड सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं। तो ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है।
दूसरा है because uh, रीजन क्या है, the oxide of carbon are emitted when the आपके coal burns, oxides of carbon are emitted when coal burns. देखिए एसिड रेन में दो चीजें काम आती हैं, sulphur dioxide and nitrogen oxide, लेकिन नो डाउट ऑक्साइड के क-, जो आपके निकलते हैं, सल्फ, अ, ऑक्साइड कार्बन के निकलते हैं, बट ये इसका रीजन नहीं है, तो इसीलिए इसका आंसर क्या बनेगा आपका, दूसरा ऑप्शन बनेगा। Both A and R true but R is not the correct explanation, क्योंकि अगर यहाँ पे बोलता सल्फर और नाइट्रोजन के कंपाउंड निकलते हैं तो आपका आंसर सही बन जाता, मतलब रीजन सही बन जाता, तब आपका आंसर जाके ए बन जाता, ठीक है। लेकिन ये निकलता है लेकिन इसका रीजन नहीं है ये, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। सिंथेटिक पॉलीमर, पॉलीमर कौन सा है इसमें से? सिल्क जो है आपका नेचुरल है, प्रोटीन नेचुरल है, स्टार्च आपका नेचुरल है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, पॉलीस्टाइरीन। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। पॉलीस्टाइरीन जो है बहुत सारे अप्लायंसेज वगैरह में यूज होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह में, ऑटोमोबाइल पार्ट्स के अंदर यूज होता है, टॉयज में, ठीक है, गार्डनिंग इक्विपमेंट्स में, और जितने भी आपके फूड पैकेजेस वगैरह ये आप यूज़ करते हो, लेब-, लेबोरेटरी का सामान यूज़ करते हो, उसमें यूज़ होता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा पॉलीस्टाइरीन। तो पॉलीस्टाइरीन जो होता है वो स्टाइरीन के, अ, पॉलीमराइजेशन से बनता है। Answer is C option. Next देखिए जी, synthetic detergents can lather well in the hard water. मतलब क्या है, जो सिंथेटिक डिटर्जेंट होते हैं वो भारी जल के अंदर भी जो है झाग बनाते हैं, ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। दूसरा देखिए, because synthetic detergent form soluble calcium and magnesium salt within the hard water, बिल्कुल पॉइंट सही है ये भी, इसका रीजन भी यही है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा। पहली बात तो जो हार्ड वाटर होता है, अ, जो हार्ड मतलब, अ, जो आपका, अ, मतलब कठिन पानी होता है, हार्ड वाटर, तो वो होता है आपके कैल्शियम और मैग्नीशियम के आपके आयंस होते हैं, जिसके कारण हार्ड वाटर बनता है, ठीक है। और इसमें दो चीज़ें होती हैं, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, और इसमें होता है आपका क्लोराइड सल्फेट, क्लोराइड सल्फेट और बाइकार्बोनेट आयंस, जिसके कारण ये बनता है आपका भारी जल, बाइकार्बोनेट आयंस। क्लियर। अब अगर मैं बात करूं टेम्परेरी हार्डनेस, टेम्परेरी हार्डनेस जो होती है वो बाइकार्बोनेट आयंस के कारण होती है। परमानेंट हार्डनेस अगर मैं बात करूं तो क्लोराइड और सल्फेट के कारण देखने को मिलती हैं, लेकिन किस चीज़ के, कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयंस के। तो ये दोनों आपके पॉइंट आपके बिल्कुल सही हैं और एक्सप्लेनेशन बिल्कुल सही है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ए ऑप्शन। इनमें से पेट्रोलियम वैक्स किसके नाम से जाना जाता है, किसे जाना जाता है पेट्रोलियम वैक्स? तो वो होती है भाई आपकी पैराफिन वैक्स। याद करो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैराफिन वैक्स। और ये जितने भी ऑयल स्टॉक्स वगैरह के अंदर डीवैक्सिंग लुब्रिकेंट वगैरह यूज होता है आपका, दैट इज पैराफिन वैक्स। और कहाँ पे यूज होती है ये? ये यूज होती है आपके कैंडल में, कैंडल में, वैक्स पेपर में, clear, wax paper, polish, polish, cosmetics, cosmetics में, और जितने भी इंसुलेटर्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर्स, इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर्स, वहाँ पे यूज होती है आपकी paraffin wax. Answer is B option. यहाँ पे हनी, हनी वैक्स लिखा हुआ है, हनी वैक्स मतलब आपका बी वैक्स, बी वैक्स। और ये कहाँ पे यूज होती है, जैसे लिप बाम, Lip balm, lip gloss, hand cream, clear, hand cream, ये इनमें यूज़ होती है कॉस्मेटिक्स वगैरह में। जोजोबा वैक्स, जोजोबा मोम जो होती है ये कहाँ पे यूज़ होती है? आपके सीड्स, जोजोबा जो है सीड से बनता है, बीजों से बनता है, मेडिसिन वगैरह में यूज़ किया जाता है, क्लियर। जहाँ पे आपके दाने निकल आते हैं फेस के ऊपर, एक्ने जिसे आप कहते हैं, क्लियर। सनबर्न हो जाए, यानी कि धूप में बहुत ज़्यादा देर रह जाओ तो जोजोबा वैक्स वहाँ पर लगाते हो, क्लियर। और ये काफ़ी यूज़ करते हैं जो हेयर ग्रोथ, जैसे कोई पर्सन के हेयर्स नहीं हैं तो हेयर ग्रोथ को करने के लिए जोजोबा वैक्स भी यूज़ करी जाती है। नेक्स्ट लिखा है कार्नूबा वैक्स। कार्नूबा वैक्स जो होती है, जो ग्लॉसी फिनिश करना हो आपने, चमकदार ग्लॉसी, ग्लॉसी फिनिश करना हो ऑटोमोबाइल वैक्स के अंदर, ऑटोमोबाइल वैक्स के अंदर, क्लियर। शो शू पॉलिशेस के अंदर, डेंटल फ्लॉस, डेंटल फ्लॉस जो दांतों वगैरह को साफ करने के लिए, स्वीट्स यानी कि आपके जो मतलब मीठी चीज़ें हैं, फूड प्रोडक्ट्स हैं, इंस्ट्रूमेंट पॉलिशेज वगैरह, फर्नीचर्स, फर्नीचर्स वगैरह के अंदर ये चीज़ें यूज़ करी जाती हैं आपकी कार्नूबा वैक्स। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? B option, paraffin wax is the correct one. Water pollution in river is the measured by the dissolved amount of. देखिए जी, वाटर पोल्यूशन जो मेजर किया जाता है, अगर ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर जो है गंदमंद आ जाए, ठीक है, और आप ऐसे भी कह सकते हो कि ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है आपकी पानी के अंदर, जो उनको जीवन जीवित रहने के लिए चाहिए होती है, जिसे आप कहते हैं B O D, biochemical oxygen demand, clear, biochemical oxygen demand. अब क्या होता है आपका, अगर बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाए, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड अगर बढ़ जाए तो मतलब क्या हो गया कि वहां पे क्या हो रहा है, पोल्यूशन हो रहा है, ठीक है। अगर डिमांड बढ़ेगी तो क्या रीजन क्या होगा, आपका पोल्यूशन बढ़ रहा है, तो इसीलिए किससे मापा जाएगा आपका डी ऑप्शन, ऑक्सीजन से ही मापा जाएगा। कहने का मतलब ये है कि वहां पे जब बीओडी का लेवल जो है बढ़ गया, मतलब डिमांड बढ़ गई, तो इसका मतलब क्या है कि वहां पे ऑक्सीजन क्या है, कम है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। Wax used for making candles is chemically a mixture of. मोमबत्तियां बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला मोम रासायनिक रूप से किस चीज़ का मिश्रण है, किस चीज़ का मिश्रण है वो? तो भाई ये इस चीज़ का मिश्रण है एलिफेटिक, एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन का। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा, एलिफ-, aliphatic hydrocarbon is the correct answer. इसमें क्या होता है, आपकी सिंपल चेन भी हो सकती हैं, आपकी ब्रांच चेन भी हो सकती हैं, और ये ऐसे रिंग्स होती हैं जिसे आप कहते हैं non aromatic rings. Non aromatic rings देखने को आपको मिलती हैं, जिसके कारण प्रॉपर तरीके से आपको देखने को मिलता है। सो आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन। और जो वैक्स होती है आपकी, जो वैक्स होती है ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जिसमें आपके एल्काइल चेन्स होती हैं, एल्काइल चेन्स जिसमें आपके लॉन्ग एल्काइल चेन्स देखने को आपको मिलती हैं, क्लियर। और दो तरीके से आपके वैक्सेस होती हैं, एक नेचुरल जिसके अंदर आपके एस्टर बॉन्ड होता है, नेचुरल मतलब एस्टर बॉन्ड होगा, किस चीज़ किस चीज़ के बीच में होगा, फैटी एसिड, फैटी एसिड और आपका लॉन्ग चेन एल्कोहल के अंदर, लॉन्ग चेन एल्कोहल के अंदर जो है आपका ये एस्टर बॉन्ड बनता है, that is in the natural. Clear. एक होता है आपका सिंथेटिक वैक्स। सिंथेटिक वैक्स किसमें होता है? The long chain hydrocarbon, long chain hydrocarbon की चेन होती है, लेकिन इसके अंदर जो है फंक्शनल ग्रुप कोई भी नहीं होता, फंक्शनल ग्रुप कोई भी नहीं होता, कोई अल्कोहल वगैरह कोई भी पार्ट देखने को आपको नहीं मिलता। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन की चेन्स होती हैं कैंडल्स के अंदर। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिमाग ज़्यादा लगाने की जरूरत नहीं है इसमें। क्यों नहीं लगाने की जरूरत? क्योंकि ये सीधा स्टैटिक क्वेश्चन है आपको, ठीक है। क्योंकि अगर आप केमिकली जाएंगे तो बहुत चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, लेकिन यहाँ पे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये चीज़ ध्यान सोच के चलना, ठीक है। Answer is A option. Next देखिए जी, physiochemical characteristics of water in water resources undergo changes जो, मतलब कि पानी के जो आपके भौतिक और रासायनिक जो विशेषताएं हैं उसका उसमें कोई चेंज आता है, परिवर्तन आता है, वो किस चीज़ के कारण आएगा? Aquatic macrophytes, aquatic fungi, effluents, evapotranspiration. देखिए जी, सबसे ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलते हैं आपको एफ्लुएंट्स। एफ्लुएंट्स से मतलब इंडस्ट्री, इंडस्ट्री से जितना भी गंदमंद निकलता है, ठीक है, जैसे आपका जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट होते हैं वहाँ पे आपकी सीवर पाइप्स होती हैं, सीवर पाइप से हो गया, जब वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से हो गया, या इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स हो गया, जिसमें आपके बहुत सारे ऑर्गेनिक सब्सटेंस, पेस्टिसाइड रेजिड्यू और बहुत सारे एलिमेंट्स जो होते हैं पानी के अंदर जाके मिल जाते हैं, जो हमारी पानी की केमिकल और जो है फिजिकल प्रॉपर्टी को चेंज कर देते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Effluent is the correct answer, answer is C option. Next देखिए जी, petroleum is a mixture of, देखिए पेट्रोलियम कैसे निकलता है? क्रूड ऑयल से। तो ऐसे आपके जो है अलग अलग टेम्परेचर के ऊपर जो चीज़ें देखने को आपको मिलती हैं। और ये कौन सा मेथड होता है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, आंशिक आसवन जिसे आप कहते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, आंशिक आसवन, ठीक है। इस मेथड से देखने को मिलते हैं। हर चीज़ का टेम्परेचर अलग है, हर चीज़ जो कि जो आपकी डेंसिटी अलग है, जिसके कारण ये सारी चीज़ें निकलती हैं। और ये किस चीज़ का मिश्रण होता है? ये चीज़ का मिश्रण होता है हाइड्रोकार्बन का। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, हाइड्रोकार्बन का। क्लियर। और यहाँ पे देख लीजिए, जैसे 20 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर एलपीजी, 70 के ऊपर केमिकल नेप्था वगैरह निकलता है, पेट्रोल आपका यहाँ पे निकलता है, आपका गैसोलीन वगैरह, ठीक है, कैरोसिन यहाँ पे, डीजल ऑयल यहाँ पे, लुब्रिकेटिंग ऑयल यहाँ पे, फ्यूल ऑयल यहाँ पे, रेजिड्यू जो आपका रोड्स वगैरह में यूज़ होता है। तो आपको ये ये यूजेस भी पूछे जा सकते हैं। इसको वीडियो को पॉज करके एक बार देख लेना और लिख लेना अपनी कॉपी में, ठीक है, कि कहाँ कहाँ पे टेम्परेचर के ऊपर क्या चीज़ निकलती है, पहले दूसरी तीसरी कौन से निकलती है, आपको पूछा जाएगा। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि कौन से टेम्परेचर के टेम्परेचर अगर बढ़ता जाता है तो किस तरीके से आपकी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देखने को आपको मिलती है। किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से। क्लियर। आंसर इसमें सी ऑप्शन बन जाएगा।
नेक्स्ट देखिए जी, which of the following could be use as a fuel in the, in the propellant of the rockets. मतलब क्या है, रॉकेट के ईंधन के रूप में इनमें से किसका उपयोग किया जा सकता है? रॉकेट के ईंधन के रूप में इसमें हम यूज़ करते हैं एक्चुअली, uh, जो प्रोपेलेंट का जो काम होता है, जो फ्यूल का काम होता है ना, मेनली किसके ऊपर डिपेंड करता होता है आपका ऑक्सीडाइजर के ऊपर, ऑक्सीडाइजर जो ऑक्सीडेशन वगैरह करता है, ठीक है। और इसमें uh, जो आपके बहुत सारे आपके ऑक्सीडाइजर यूज़ होते हैं, जैसे liquid oxygen, liquid oxygen is a very good oxidiser, clear. और इसके अलावा लिक्विड ऑक्सीजन के अलावा जो यूज़ किया जाता है आपका, वो यूज़ करते हैं हम nitrogen tetroxide, nitrogen tetraoxide use किया जाता है, क्लियर, याद रखना इंपॉर्टेंट है। और हाइड्रोजन परऑक्साइड, हाइड्रोजन परऑक्साइड भी यूज़ किया जाता है, क्लियर, ये आपको याद रखना है। और ये, ये आपके ऑक्सीडाइजर्स होते हैं और मेनली आपका लिक्विड ऑक्सीजन, क्लियर। और इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो जो ये बनेगा liquid oxygen and liquid hydrogen, answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन। लिक्विड हाइड्रोजन तो यूज होता ही है, लिक्विड नाइट्रोजन वगैरह भी यूज करते हैं, लेकिन ऑक्सीडाइजर आपको पता होना चाहिए, दैट इज लिक्विड ऑक्सीजन, ये प्रेजेंट होना बहुत जरूरी है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट देखिए जी, क्वेश्चन है इनकी कमी से क्या होगा, ठीक है। आयोडीन की कमी से क्या होता है भाई आपका, आयोडीन की कमी से गॉइटर, गेंगा रोग जिसे हम कहते हैं, इसको गेंगा भी कह सकते हो आप, गेंगा रोग, ठीक है। और उसके बाद है आयरन, आयरन की कमी से क्या होगा, आपको एनीमिया होता है, बिल्कुल जो है आपका एनीमिया प्रॉब्लम देखने को आपको मिल सकती है, that means A option, A option बनेगा। नियासिन पेलेग्रा अभी हमने डिस्कस किया था, fourth option. Vitamin B twelve cyanocobalamin की कमी से पर्निशियस एनीमिया, और आंसर में बन गया थ्री वन फोर टू, देखो आंसर डी ऑप्शन बन गया, three one four two is the correct answer, three one four two. Glycol जो होता है ये हम एविएशन गैसोलीन के अंदर यूज़ करते हैं। ये क्यों होता है, मैंने आपको बताया था इथाइलिन ग्लाइकोल यूज़ किया जाता है जब हम एंटी फ्रीजिंग एजेंट यूज़ करते हैं। एंटी फ्रीजिंग का मतलब क्या हो गया, जो चीज़ों को जमने से दूर करता है। तो आंसर इसमें it prevent the freezing of the petrol, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा, it prevent the freezing of the petrol, A option is the correct one. Fruits stored in the cold chambers exhibit longer storage life because, cold chamber में रखे फल लंबे भंडारण जीवन का प्रदर्शन करते हैं क्योंकि, देखिए जो क्वेश्चन ध्यान से समझना है, फ्रूट्स क्यों आपके कोल्ड जो, जो कोल्ड स्टोर होते हैं वहाँ पे काफ़ी टाइम तक क्यों रह जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को कम कर दिया जाता है, बैक्टीरिया प्रॉब्लम जो है बैक्टीरियाज वगैरह की ग्रोथ को कम कर दिया जाता है। मेटाबॉलिक एक्टिविटी करने का मतलब क्या हो गया कि जब मेटाबॉलिज्म होगा तो इसका मतलब क्या है कि वो सांस ले रहा है, रेस्पिरेशन, तो मतलब क्या है कि हम उसकी सांस को रोक रहे हैं, सांस को रोक लिया, रेस्पिरेशन को रोक दिया। सांस को रोकने का मतलब यह है कि उसका टेम्परेचर कम कर दो, सांस कम हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे भी आप, आप भी देखो, जब आप हाई, हाई एरियाज में जाते हैं, हिल्स वगैरह में जाते हैं, सांस कम आता है, क्यों? क्योंकि रेस्पिरेशन रेट कम होता जाता है। तो सेम वही चीज़ है, फ्रूट में अगर आपकी रेस्पिरेशन कम कर रहे हो तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम कर रहे हो, तो जिसका मतलब क्या हो गया, तो उसकी लाइफ जो है फ्रूट की बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब द रेट ऑफ रेस्पिरेशन को आप कम कर दो, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। श्वसन की दर को कम कर दो तो वो आपका स्टोर रहेगा, answer is C option.
Next, aqueous hydrolysis of sucrose form. मैंने आपको बताया था सुक्रोज जो होता है ये केन शुगर होता है, ठीक है, और इसके अंदर जो तोड़ने के लिए एंजाइम यूज, यूज होता है वो होता है इन्वर्टेज। इन्वर्टेज एंजाइम यूज होता है और एक ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में डिवाइड हो जाता है, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, glucose plus fructose is the correct answer, C option. Photochemical smog, smog जो होता है ये दो चीज़ों का मिश्रण होता है, smoke plus fog, clear. Photochemical मतलब लाइट और केमिकल की प्रेजेंस में, तो जिसके कारण जो है आपके पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट में देखने को मिलता है, जिसमें आपके बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आपका हाइड्रोकार्बन हो गया, क्लियर, और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड वगैरह कंपोनेंट देखने को आपको मिलते हैं। लेकिन इसके अलावा जैसे ओजोन होता है, ओ थ्री, ये देखने को मिलता है, फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है, और आपका पर ऑक्सी, पर ऑक्सी बेंजोइल, पर ऑक्सी बेंजोइल नाइट्राइल देखने को मिलता है, पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्राइल देखने को मिलता है, एक्रोलिन देखने को आपको मिलता है। तो these are the components जो आपके काम आते हैं फोटोकेमिकल स्मोक में। तो इसमें क्या यूज़ होगा, जैसे nitrogen dioxide, oxygen, peroxy acetyl nitrate in the presence of the sunlight, clear. यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, और उसमें आपका, अ, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, तो आंसर इसे ए, ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। ये सारे कंपाउंड यूज होते हैं, hydrocarbon, nitrogen dioxide, ozone, formaldehyde, peroxy benzyl, benzyl night, benzoyl nitrile और पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्राइल और एक्रोलिन, और आपका ये कंपोनेंट बन जाता है पर ऑक्सी, अ, फोटोकेमिकल स्मोक बन जाता है। This is super important question, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा। ये सारे कंपोनेंट्स लिख लेना, आपसे पूछे जा सकते हैं इनमें से कौन सी चीज़ के कारण जो है फोटोकेमिकल स्मोक बनती है। तो यहाँ पे देखो जी, जैसे प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स हैं, जैसे कि आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड वगैरह देखने को मिलते हैं, और सेकेंडरी पॉल्यूटेंट में देख लो ओजोन, पर ऑक्सीडाइल नाइट्राइल वगैरह देखने को मिलते हैं, जिसके कारण जो है आपका फोटोकेमिकल स्मोक बनती है। फोटोकेमिकल स्मोक ये वाली, क्लियर, फोटोकेमिकल स्मोक। देखिए जी अगला question, the class of the drugs use for treatment of stress is, मैंने अभी आपको बताया था स्ट्रेस कंडीशन होगी तो ट्रैंक्विलाइजर यूज किया जाता है डॉक्टर से, साइकोथेरेपिक ड्रग्स होती हैं ये, psychotherapic, answer is A option. Diuretic आपकी यूरिन फॉर्मेशन के लिए, यूरिन को ज़्यादा इंक्रीज करने के लिए डायूरेटिक यूज़ करते हैं। पेन किलर एनाल्जेसिक्स जिसे आप कहते हैं, एनाल्जेसिक्स, मॉर्फिन वगैरह, मॉर्फिन वगैरह यूज़ की जाती है, क्लियर। एंटीहिस्टामिन, एंटीहिस्टामिन जो होते हैं ये किसके लिए यूज़ करते हैं, एलर्जी के लिए, एलर्जी के लिए यूज़ किया जाता है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ट्रैंक्विलाइजर्स। विटामिन को लगाना है जी, टिक करना है वन टू थ्री करके। विटामिन बी वन को हम क्या कहते हैं, thiamine, third option. Vitamin D B two को हम क्या कहते हैं, आपका राइबोफ्लेविन, ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, ये बनेगा फोर्थ ऑप्शन। फिर उसके बाद है vitamin B six pyridoxine, vitamin B twelve cyanocobalamin, three four one two, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा, three four one two is the correct answer.
Branch of the medicine involving synthetic chemical compound is, जो है कृत्रिम रासायनिक यौगिकों को युक्त दवा की शाखा किसको कहते हैं? मतलब सीधी सी बात है, जो हम आर्टिफिशियली बनाते हैं, आर्टिफिशियली मतलब बहुत सारे केमिकल यूज़ करके, ठीक है। अगर नेचुरल बनाएंगे, जैसे आपकी होम्योपैथी नेचुरल है, ठीक है, होम्योपैथी नेचुरल होती है, यूनानी आपकी नेचुरल है, औषधियाँ वगैरह ये भी नेचुरल होती है, लेकिन एक आपकी मेडिसिन जो एलोपैथी, ये हम केमिकल तरीकों से बनाते हैं, तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, allopathic is the correct one, very very important, clear. Next देखिए जी, ग्रीन हाउस इफेक्ट में कौन सी गैसेस आती हैं जो आपका इंक्रीज करेंगे टेम्परेचर को, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को, जिसमें आपको मैंने छह गैसेस बता रखी हैं। तो इसमें ऑप्शन पहले तो देखते हैं क्या बनेगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन बनेगा। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन के अलावा जो है वो कौन कौन सी हैं आपको बता रखा है, नाइट्रस ऑक्साइड, सल्फर हेक्साफ्लोराइड और उसके बाद परफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। तो these are the gases जो आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट शो करती हैं और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को इंक्रीज कर देती हैं। इसके अलावा भी इंफ्रारेड रेडिएशन देखने को मिलती हैं, ओजोन देखने को आपको मिलता है और प्लस जो है आपकी इंफ्रारेड ओजोन वाटर वेपर वगैरह देखने को मिलते हैं जो आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट को शो करते हैं। लेकिन ये जो है आपकी गैसेस नहीं है, ये इस कैटेगरी को बाहर रखा हुआ है, बट ये चीज़ें जो हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट भी शो करती हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पे देखिए जी, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, फ्लोरिनेटेड गैसेस हो गया, तो these are the component. बाकी इसके अलावा कंपोनेंट्स मैंने आपको और भी बता दिए हैं। नेक्स्ट देखिए जी, the zinc phosphide is commonly used as, देखिए जिंक फॉस्फाइड जो है रोडेंटिसाइड हम यूज़ करते हैं। जिंक फॉस्फाइड आ जाए, एल्यूमिनियम फॉस्फाइड फॉस्फाइड आ जाए, तो ये क्या होता है, uh, कृंतकनाशक, मतलब चूहों को मारने के लिए, रैट्स वगैरह को किल करने के लिए होता है। क्लियर। फंगिसाइड फंगस को, हर्बिसाइड हर्ब्स को खत्म करने के लिए यूज होता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, C option is the correct one. Fabric use from dash doesn't get wrinkled easily, मतलब कोई कपड़ा होता है उसमें रिंकल्स नहीं पड़ते, मतलब उसके अंदर जो है बल नहीं पड़ते, ठीक है, कपड़े के अंदर, वो कौन से कपड़े होते हैं, तो वो बनते हैं भाई आपके पॉलिस्टर से। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी डी ऑप्शन बनेगा। पॉलिस्टर जो होते हैं बड़े क्रिस्प और इजी टू वॉश होते हैं, पानी मारो और सही काम हो गया, और ड्रेस मटेरियल वगैरह में ये यूज़ किया जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। पॉलिस्टर से कपड़े बने होते हैं जो रिंकल नहीं होते। Which of the following gas is use to destroy the microbes, जो है कौन सी चीज़ जो है रोगाणुओं को नष्ट करने के लिए चीज़ यूज़ होती है पानी के अंदर, खास करके पानी के अंदर हम चीज़ डाल देते हैं ताकि जो है प्रॉपर तरीके से जो है आपका पानी शुद्ध हो सके। और इसमें बैक्टीरिया वगैरह की किलिंग होती है, स्पेशली जो है ई कोलाई बैक्टीरिया हो गया, साल्मोनेला बैक्टीरिया हो गया, तो इन बैक्टीरियाज को खत्म करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये कौन सा कंपाउंड होता है, that is chlorine. Chlorine gas use की जाती है वाटर ट्रीटमेंट के लिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। Chlorine is the correct one, very very important है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि पानी के अंदर मेनली कौन से बैक्टीरिया देखने को मिलते हैं, ये वाले, ठीक है, मेनली और भी मिलते हैं बट इसमें डिस्ट्रॉय कर देता है क्लोरीन ये इन दोनों को।
Next, a dash thread is actually stronger than a steel wire, मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, स्टील वायर से भी स्ट्रॉन्ग होता है, ये कौन सा होता है? तो नायलॉन। आपने देखा होगा नायलॉन का जो आपने वो यूज़ किया होगा थ्रेड वगैरह, फाइबर वगैरह, उसको तोड़ोगे ना तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ लगती है आपको। स्टील वायर जल्दी आप जो है घुमा घुमा के भी तोड़ सकते हो, लेकिन नायलॉन वगैरह में तो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को आपको मिलता है और प्रॉपर तरीके से जो है वो टूटता भी नहीं है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और जो जैसे आपके पैराशूट फाइबर्स होते हैं ना, पैराशूट वगैरह वगैरह के उनमें कपड़े भी यूज़ होते हैं, नायलॉन की चप्पल भी होती है, कितनी स्ट्रांग होती है। तो आंसर इसमें डी। जूट की बात करता हूं तो जूट के लिए एक रेवोल्यूशन हुआ था, golden fibre revolution. Golden fibre revolution याद रखना है आपको। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, nylon is the correct one. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आपको जो है जो भी आपको लेक्चर्स शेयर किए जाते हैं वो डॉक्टर विपिन गोयल के टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर किए जाते हैं। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता हूँ कि कौन सा लेक्चर अपडेट हो रहा है, कोई भी चीज़। तो बाकी आप मुझे इन सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। और thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.